आज हम conjunctions पे डिस्कस करेंगे। एक्चुअली सबसे पहले समझते हैं कि conjunctions है क्या। conjunctions कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो या तो वर्ड्स को जोड़ते हैं या क्लोजेस को या फ्रेजेस को। तो सबसे पहले conjunction समझते हैं, use to combine words, phrases and clauses. तो ये कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जोड़ने का काम करते हैं। फ्रेजेस क्या होते हैं, फ्रेजेस एंड क्लोजेस क्या होते हैं, ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स होते हैं जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले एक डिस्क्लेमर है कि अगर आप किसी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो तो आपको ये तीन तरह के जो conjunctions है इसे याद करने की ज़रूरत है, इनकी डेफिनेशन याद करने की ज़रूरत है। नहीं तो अगर आप जस्ट English सीख रहे हो तो आप ये छोड़ भी सकते हो कि इसकी डेफिनेशन क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है या इसे क्या कहते हैं। तो आप इसे छोड़ने को भी चूज कर सकते हो, क्योंकि आपको at the end of the day आपको ये पता होना चाहिए कि फोर का मीनिंग क्या है, बट का मीनिंग क्या है, नोर, नाइदर, सो, इनका क्या मीनिंग है। आप अपनी टॉक्स में ये नहीं बताएंगे कि इनका क्या मीनिंग है। तो यू कैन चूज इनके, आप ये याद करो या ना करो, बट ये बहुत ही सिंपल है, you can choose to learn it दो। सबसे पहले टाइप्स करेंगे, ये तीन तरह का है, जैसे कि मैंने कहा coordinating conjunctions, subordinate conjunctions and correlative conjunctions. सबसे पहले समझते हैं कि कोऑर्डिनेटिंग conjunctions क्या होते हैं। कोऑर्डिनेटिंग conjunctions वो होते हैं जो दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ते हैं या वर्ड्स को जोड़ते हैं। जैसे कि इसे याद करने का एक तरीका है fan boys, F for and, nor, but और येट एंड सो। ये जो examples है ये कोऑर्डिनेटिंग conjunctions की है। तो समझते हैं इसकी एग्जांपल लेके, दो examples लेंगे इसकी। Ram and Shyam eat together, Ram और श्याम इकट्ठे खाते हैं। तो इसमें एंड ये है, एंड क्या हो गया, एंड एक एग्जाम्पल है conjunction की, क्योंकि इसने किसको जोड़ा, इसने राम और श्याम को जोड़ दिया। तो ये क्या है, Ram and Shyam eat together, Ram भी खाता है और श्याम भी खाता है, पर वो इकट्ठे खाते हैं। एंड इसमें क्या है, एक conjunction का किस्म है, conjunction की एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल आगे कर लेते हैं। I don't like apple, no do I like banana. मुझे एप्पल पसंद नहीं है, ना ही मुझे बनाना पसंद है। तो नोर का क्या मीनिंग आ गया, नोर इसका मीनिंग है ना ही, मुझे एप्पल पसंद नहीं है, ना ही, nor do I like banana, ना ही मुझे बनाना पसंद है। तो नोर इसमें क्या है, ये दो सेंटेंस इसको जोड़ रहा है।
इन दोनों को ये जोड़ रहा है। येट की एग्जाम्पल कर लेते हैं। He works very hard yet he fails. वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता है फिर भी वो फेल हो जाता है। तो येट क्या है, एक एग्जाम्पल है। येट का मीनिंग है फिर भी, एक काम करने के बावजूद भी एक काम हो जाता है, दूसरा काम हो जाता है। ही वर्क्स हार्ड फिर भी वो फेल हो जाता है। येट का मीनिंग है फिर भी। बट तो आपको पता ही है। I am very hungry but I can not eat. कई बार क्या होता है, हम भूखे होते हैं पर डॉक्टर ने किसी चीज़ को खाने के लिए मना किया होता है। बट का मीनिंग है पर, ये आपको पता ही होगा। अगली एग्जाम्पल है सबऑर्डिनेट conjunctions. सबऑर्डिनेट conjunctions, इसमें क्या है, सबऑर्डिनेट का मतलब क्या है, किसी और पे डिपेंड करना या किसी और के नीचे आना। इसमें जैसे कई बार दो सेंटेंसेस होती हैं, उसमें एक डिपेंड करता है दूसरे पर। जैसे कि he came before I could go, वो आया किससे पहले, मेरे जाने से पहले। बिफोर आई कुड गो, तो इसमें बिफोर क्या है, एक conjunction की एग्जाम्पल है। इसमें ही केम ये एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है। आप ऐसे भी बोल सकते हो कि वो आया, ये आपका सेंटेंस सिंपल लगेगा। पर बिफोर आई कुड गो अगर आप ऐसे बोलते हो तो ये सिंपल सेंटेंस नहीं है। आपको बंदा पूछेगा कि किससे पहले, बिफोर आई कुड गो, तो इससे पहले क्या हुआ, इस, इसलिए आपको ये सेंटेंस क्या है, डिपेंडेंट है इस सेंटेंस पे। तो इसको क्या हम कहेंगे, डिपेंडेंट क्लॉज या सबऑर्डिनेट क्लॉज, और इसको क्या कहेंगे, इंडिपेंडेंट क्लॉज। और एग्जांपल कर लेते हैं। You can not pass unless you work hard. तुम पास नहीं हो सकते जब तक कि तुम हार्ड वर्क नहीं करते, जब तक कि तुम मेहनत नहीं करते। तो अनलेस का मीनिंग क्या है, जब तक कि नहीं, जब तक कि नहीं, यू कैन नॉट पास, तुम पास नहीं हो सकते जब तक कि नहीं तुम कर लेते हार्ड वर्क। तो अनटिल भी सेम ही है, आप अनटिल का भी use कर सकते हो। You can not pass until you work hard. अब इसमें Although का मीनिंग समझ लेते हैं। Although का मीनिंग क्या आता है, चाहे। Although he works hard he fails, चाहे वो मेहनत करता है फिर भी वो फेल हो जाता है। तो Although क्या है, एग्जाम्पल है इसकी। सिंस का मीनिंग क्या है, क्योंकि। I can not eat this since I am not hungry, मुझे ये नहीं खाना है क्योंकि मैं हंग्री नहीं हूँ। तो नेक्स्ट कर लेते हैं थर्ड एग्जाम्पल, कोरिलेटिंग conjunctions. ये conjunctions वो है जो पेयर्स में आते हैं, इनकी जो हम use है वो पेयर्स में करते हैं। जैसे कि नाइदर, नाइदर और नोर को हम क्या कहते हैं, कोरिलेटिव conjunctions, क्योंकि ये पेयर्स में आते हैं। नाइदर और नोर का मीनिंग क्या होता है, ना ही ये ना ही वो। शी कैन नाइदर वॉक, वो ना ही चल सकती है, नोर टॉक, ना ही बात कर सकती है।
तो इसमें दोनों सेंटेंसेस नेगेटिव है, ना तो वो वो कर सकती है ना ही टॉक कर सकती है। इसकी दूसरी एग्जाम्पल है either and or. Either or, he is either hungry और wanting to put on more weight. या तो वो बहुत हंग्री है या तो उसे वेट बढ़ाना है। तो इसमें आइदर और और का क्या मीनिंग है, या तो ये या तो वो। नाइदर एंड नॉर का क्या था, ना ही ये ना ही वो। आइदर एंड और का क्या मीनिंग है, या तो ये या तो वो। तो I hope you like the video, आपने सीखा होगा कुछ। conjunctions क्या होते हैं, वो वर्ड्स जो क्लोजेस, फ्रेजेस, फ्रेजेस क्या होते हैं, ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स होते हैं। तो इसके बाद हमने इसकी एग्जांपल्स की, until, nor, but, और, although, since, while, until, neither and nor. If you like the video तो do not forget to hit the like button and subscribe to the channel if you have not done yet.